आत्मा सुख चाहती है, सुख नहीं मिलता है। उल्टा सुख के बदले दुख मिलता है। आत्मा आनंद स्वरूप है, इसलिए आनंद चाहती है। हाँ। आनंद स्वरूप है, इसलिए आनंद चाहती है। तो आनंद का मतलब कौन है? क्या है? आनंद है कृष्ण, संसार नहीं। जो छूट जाएगा ना जो छुड़ाया जाएगा, वो कभी आनंद नहीं हो सकता। आनंद मैं हूँ, सच्चिदानंद मैं हूँ, मैं जो हूँ मैं उसी को ढूंढ रहा हूँ। ध्यान दीजिएगा, कोई भी दुख नहीं चाहता, कोई भी मरना नहीं चाहता, कोई भी मूर्ख रहना नहीं चाहता, जहाँ अपने आप को मूर्ख कहलाना नहीं चाहता, चाहे वो मूर्ख है ही क्यों नहीं हो। इससे पता लगता है ये जो चाहत है इसके पीछे कोई और कारण है। वो कारण क्या है? मैं सच्चिदानंद हूँ। सत मतलब हमेशा रहना, मरना मरने वाला। चिद मतलब ज्ञानमय, जिसको कि अज्ञान है ही नहीं। आनंद मतलब आनंदमय। मैं सच्चिदानंदमय हूँ, सच्चिदानंद को ही ढूंढ रहा हूँ, हमेशा ज़िंदा रहना चाहता हूँ, उसको ढूंढ रहा हूँ। लेकिन किसमें ढूंढ रहा हूँ? शरीर में। शरीर को हमेशा रखना चाह रहा हूँ ना। वास्तविकता में मैं रहने वाला हूँ, इसलिए मैं डरता हूँ कि शरीर खत्म होगा तो मैं खत्म हो जाऊँगा। ऐसा नहीं है। मैं सच्चिदानंद हूँ मतलब हमेशा रहने वाला, हमेशा ज्ञानमय और हमेशा आनंदमय, और उसी को ढूंढ रहा हूँ। अर्थात भगवान को हम सब ढूंढ रहे हैं। यही वास्तविकता में प्रत्येक आत्मा की इच्छा है। प्रत्येक आत्मा यही चाहती है। ये जिस दिन बात पूर्णतः समझ आएगी उस दिन हम ये करेंगे, हमारी कोशिश होगी कि हर तरह से हम भगवान से जुड़ जाएँ। जिस दिन समझ आ गया उसी को कहते हैं प्रथम अनर्थ, स्वरूप भ्रम का नाश होना। स्वरूप भ्रम मतलब मैं क्या हूँ अपने रूप में, उसका भ्रम हो गया है। मैं अपने बालों को काला करता हूँ लोगों को ये दिखाने के लिए कि भाई मैं ये नहीं हूँ, मैं कुछ और हूँ, मैं जवान हूँ।
अपने आप को मैं सुंदर दिखाने का प्रयास करता हूँ। वास्तविकता में अपने आप को नहीं दिखा रहा हूँ। जो सुंदर नहीं है, उसे सुंदर बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि मैं सुंदर हूँ। मुझे सुंदरता अच्छी लगती है। मैं आत्मा हूँ। मुझे आत्मा ही अच्छी लगती है सुंदर, लेकिन आत्मा के बीच में पर्दा पड़ा हुआ शरीर का, जो दिखने में अच्छा नहीं है, और दिख रहा अच्छा लेकिन अंदर से अच्छा नहीं है। तो कोशिश ये होती है कि मैं सुंदरता को प्रदर्शन करूँ। इस तरह की जो भावनाएँ हैं व्यक्ति की, ये किसी ना किसी रूप से आत्मा की तरफ़ इशारा करती है कि वो आत्मा है, शरीर नहीं है। हा? शरीर में आत्मा को ढूंढ रही है, शरीर में हमेशा ज़िंदा रहना चाह, हमेशा रहना चाहती है, शरीर में सुख चाहती है, शरीर में ज्ञान को चाहती है। वास्तविकता में जहाँ जो नहीं है वहाँ पे वो ढूंढ रही है। रेगिस्तान में तपती हुई धूप, सूरज की रोशनी से तपती हुई धूप दूर से ऐसे लगती है झिलमिलाती हुई पानी की लहर है। प्यासा हिरण दौड़ता इधर से उधर, उधर से उधर, उधर से उस टीले पे, उस टीले पे जहाँ उसे दिखाई दे रहा होता कि यहाँ पानी है, वो पानी नहीं होता, वो टीला है रेत का। वहाँ पहुँच करके उसे दुख लगता कि पानी आगे चला गया। इसी प्रकार इस शरीर में हम स्वरूप भ्रम के कारण तरह तरह के पड़ावों पे जाके एक एक जगह पे पहुँच करके हम बोलते यहाँ नहीं आगे है, यहाँ नहीं आगे है। बच्चे थे तो हम सोचते थे खेलने में सुख होगा, खेलते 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 माँ बाप ने समझाया बेटा खेलने से कुछ फायदा नहीं, आखिर में तुझे भीख मांगनी पड़ेगी या झाड़ू लगाना पड़ेगा, पढ़ ले। फिर पता लगा शायद पढ़ने में सुख होगा। पढ़ाई की, थोड़ा कंपटीशन हुआ, उसमें अच्छे नंबर लाया तो अच्छा लगा, लेकिन फिर पढ़ाई करने के बाद में क्या मिला? कुछ नहीं। कहा कि भैया नौकरी नहीं होगी तो काम क्या, क्या फायदा पढ़ाई का। नौकरी भी कर ली, नौकरी करने के बाद में फिर मन में आया कि अब नौकरी करूँ किसके लिए, शादी कर लो, शादी से शायद सुख मिल जाए। शादी कर ली और उल्टा दुख मिला। पहले अच्छा था, शादी होने के बाद और क्लेश। हैं? कई लोग सुन सुन के हंस रहे हैं, बताओ क्लेश बढ़ गया ये सोच करके कि आई क्या गया था सुख के लिए, मिला दुख का दूत। तो इसलिए हम जिसे खोज रहे हैं वास्तविकता में हमारी दिशा भ्रम हो गया है। जिधर रेगिस्तान नहीं है, जिधर मृग तृष्णा नहीं है, जिधर भ्रम नहीं है, उधर खोजने से, उधर खोजने से हमें भगवान जो कि हमेशा रहने वाले हैं, आनंद स्वरूप हैं, वो मिल सकते हैं।
ये बात हमने समझनी है। वह आनंद स्वरूप भगवान ही हमें आनंद दे सकते हैं और दुनिया की कोई ताकत नहीं दे ये बात त्रिकाल सत्य है, हमेशा सत्य है। तो इसलिए हम सबको देखा जाए, हम सारे ही भक्त हैं, जितने भी नास्तिक हैं, जितने भी आस्तिक हैं, जितने भी जीव हैं, सारे ही वैष्णव हैं, भक्त हैं, केवल भ्रम हो गया है। वो भूल करके अपने आप को कुछ और समझ बैठे। उनका ये भ्रम जिस दिन दूर होगा, उस दिन वो रूप गोस्वामी के इन श्लोकों को सुन करके कहेंगे, ओहो, ऐसा करना होगा, ऐसा करना होगा। उन्हें अच्छा लगेगा। अभी तो खराब लगता है, ओ ये तो नहीं हम कर सकते। वाचो वेग, मनसा क्रोध वेग, जिव्या वेग, उदर उपस्थ वेग, इन सब वेगों को जीत, जो जो जीतेगा वही अपना जीत सकता है संसार को। ये सब बातें ऐसे लगती हैं जैसे बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है। हर मुश्किल काम मनुष्य कर सकता है, हर मुश्किल काम कर सकता है, केवल उसके अंदर यह ज्ञान हो जाए कि इससे मेरे को फ़ायदा मिलेगा। अभी हमारा स्वरूप भ्रम नहीं गया है, और स्वरूप भ्रम कैसे जाता है? ये जाता है जिनका स्वरूप जागृत है, जिनको मालूम मैं कृष्ण का हूँ, जिनको मालूम मैं हरि का हूँ, जिन्हें पता है मैं हरि का हूँ, उनके संग में बैठने से ऐसे लगता है कि अरे हाय, हमने क्यों नहीं भजन किया, हम भी भगवान जी के प्यारे होते, हमें भी भगवान जी अच्छे लगते, उनके संग में बैठने से आता था। अभी विषयों के संग में बैठते तो करते हैं, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, मैं ही आप दुखी क्यों, सारे ही सुखी हैं, ऐसे लग रहा है। वास्तविकता में सारा संसार दुखों के घर में, दुखों के घर में सुख को ढूंढ रहा है, अंधेरे में प्रकाश को ढूंढ रहा है, प्रकाश की तरफ़ बढ़ ही नहीं रहा। इसलिए समझना चाहिए <coughs> साधु संग करना। साधु संग कहाँ करेंगे? महापुरुष लोग चले गए, हमारे जैसे टिमटिमाते हुए दीपक, टिमटिमाती हुई मोमबत्तियाँ, सिर्फ़ डर ये रहे कि कहीं हवा का झोंका ना आए और बंद ना हो जाए। सूरज चले गए, अब तो अंधेरे में किसको ढूंढोगे भैया? जो टिमटिमाती ज्योति मिल रही है उसी को आगे लेके चल लो, इसी में कल्याण हो जाएगा। <laughs> समझे नहीं? तो ये चीज मूल रूप से कहने का मेरा मतलब, ये जो दिखने में ऐसे लगते हैं कि बड़ा कठिन है चलना, कोई कठिन नहीं है। आपने यदि लक्ष्य अपना बड़ा रखा है तो आपके लिए कोई कठिन नहीं है। लक्ष्य छोटा है क्या करे, नौकरी नहीं मिल रही, क्या करे, छोकरी नहीं मिल रही, क्या करे, बच्चे नहीं हो रहे, क्या करे, सिर में दर्द है, माइग्रेन है, ये सब चक्करों में अगर पड़े रहे तो कुछ नहीं मिलने का। टारगेट बड़ा करोगे तो ये जीवन, ये चमड़ी जो है आपको अच्छी नहीं लगेगी। इस चमड़ी से ऊपर उठने की चेष्टा करोगे, है? टारगेट बड़ा हो नहीं है, टारगेट चमड़ी है, इसलिए सब कार्य क्लेश है। इस चमड़ी से ऊपर उठने का जिस दिन प्रयास करोगे उस दिन ये बातें बहुत अच्छी लगेंगी और ऐसा लगेगा हाँ यहाँ तक मैं पहुँच गया, इसके आगे क्या है, है? तो कहते साधु संग करना कैसे करना है? ददाति प्रतिगृह्णाति गुह्यम आख्याति पृच्छति भुंक्ते भोजयते चैव षड्विधम प्रतिलक्षणम। छह प्रकार के कर्म करने हैं। जिनसे आप प्रेम करना चाहते हैं उनसे छह प्रकार की क्रिया शुरू कर दें। अगर आप ये छह प्रकार की क्रिया कुत्ते से करेंगे, कुत्ते से प्रेम हो जाएगा। क्या? ददाती, देना, वो बदले में वो कुछ देना चाहे या अपनी तरफ से वो कुछ देना चाहे उसे लेना। गुह्यम आख्याति पृच्छति, अपने जो अंदर की बात है वह पूछनी, वो उनके जो हृदय की बात है वो सुनना। भुंगते खिलाना, भोजयते चैव खाना। इन छह प्रकार की क्रियाओं को जिससे करोगे उनसे प्रीति हो जाएगी। अब आप देखो आपकी गली का कुत्ता है, आप जानते नहीं उसका रिश्तेदार कौन है कौन नहीं है, उसी का एक भाई उठा करके आप अपने घर में ले आए थे, जो छोटा था, था पिल्ला। हुआ ये किसी दिन बड़ा हुआ वो पिल्ला घुमाते हुए आप लेके गए और उसका भाई उससे लड़ने लगा। आपको क्या लगा मेरे कुत्ते को भौंक रहा है, आपने पत्थर उठाया, आप मारोगे किसे? दूसरे वाले को। दिखने में दोनों एक से हैं, केवल इसमें पट्टा आपका पड़ा है, इतने ही आपकी पहचान है। आप दूसरे वाले को मारोगे, गलती से अपने वाले को लग गया तो ये दिल में धड़ाक करके लगेगा, अरे मैंने अपने वाले को मार दिया। आप दूसरे वाले को मारने के लिए जाओगे, पूरी तरह खत्म करने को जाओगे। वो भैया वो उसका भाई है, दोनों मिले हैं, कुश्ती लड़ रहे हैं कि भैया इतने दिनों बाद मिले, कहाँ थे, तुम्हारी भाषा समझ में नहीं आ रही, तुम सोच रहे लड़ रहे हैं। ये समझ लीजिए, आपने उसका सुना, भाव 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 सुना, और उसने आपको सुना, आ बिट्टू आ, आपने उसको खिलाया, ठीक है, और उसने खाया।
आपने उसको दिया तो उसने आ, आपकी रक्षा के लिए, उसने आपकी रक्षा के लिए भाव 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 किया, किसी दूसरे को भगा दिया, गलत आदमी को भगा दिया। उससे आपको क्या हो गई? प्रीति हो गई। उसके भाई से आपकी दुश्मनी हो गई, उससे आपकी प्रीति हो गई। कहते हैं भैया, ये कुत्ते बिल्ली और चमड़ी वालों से प्रेम मत करो, कोशिश करो प्रेम करो तो ठाकुर जी से, भगवान के निज जनों से। मुसीबत ये होती है कि संसारी व्यक्ति का जो प्रेम हो शरीर तक सीमित रह जाता है, और जब भी किसी साधु के पास भी जाता है तो साधु का रूप, साधु का गुण, साधु का ये ये सब देख करके उसी में फंस जाता है। वो साधु की आत्मा को देख नहीं पाता है, उसकी वृत्ति को समझ नहीं पाता है, और उसके कारण जो है सत्यानाश उसका भी होता है और महापुरुष का भी जो है हृदय में जो है विकार उत्पन्न होते हैं। इसलिए मैं हर एक बहुत बार बोलता हूं, साधु संग का मतलब है साधु के मुख से निकली हुई कथा, उसका संग, उसके पीछे चलना है आपने। सम्यक गमन, साधु के अनुसार चलना मतलब साधु की मनोवृत्ति के अनुसार चलना। साधु कौन है इस बात को समझ लीजिए। साधु वह है वास्तविकता में जिसका मन गोविंद के चरणों में लग गया, उनकी मनोवृत्ति अनुसार चलना है आपने। जब हम उसके मनोवृत्ति अनुसार चलेंगे तब क्या होगा, संसार की दुनिया के लोग जितना कुछ भी चाहे पकड़ना पक, तो ये आपका ध्यान उधर रहेगा, आपका टारगेट वो है। तो इसलिए कहने का मेरा मतलब ददाति प्रतिगृह्णाति, ये साधु संग करने के लक्षण हैं। इनको करेंगे तो साधु संग होगा। वांछा कल्पतरुभ्यश्च।